Strents वेल, हमलों लोगों पृछली लेसन में, मैवेशिस के कॉंसेप्ट को देखा था और ने देखा है लेकुँ थे पौनसेप्ट को देखा था किस तरह से मेल और फिमेल बॉडी में हैपलोज सेल्स या सेक्स सेल्स तैयार होते हैं क्या उसका इंटाइर प्रॉसेस है और उसमें लोग उने क्रॉस ओवर की कॉंसेप्ट को भी देखा था जिसकी वज़ा से जैनेटिक वेरियेशन आते हैं और बच्चे जो हैं वो अपने पैरेंट्स की एक्जेक्ट कॉपी नहीं लगते हैं खुछ नहीं पुछ चेंजेज आपको देखने को मिल जाते हैं तो यहां पर उसी पर बेश्ट कुछ एक्टिविटी करते हैं पहले जो हम कुछ क्रॉस ओवर करवा देते हैं और पैरेंट वन फिर और पैरेंट टू दोनों का जो है अबलेबल है अब कुछ क्रॉस ओवर करवा देते हैं तो चलिए हमने क्रॉस ओवर कुछ करवा दिया इधर पैरेंट टू में भी कुछ क्रॉस ओवर करवा देते हैं अब यहां पर आपने देखा होगा एक एलिल कीज है वैसके लिए कैपिटल लेटर में जो दिया हुआ है आपको यह डॉमिनेंट ट्रेट्स होते हैं यानि कि वह ट्रेट जो की विजीबल रहेंगे और यह डिसेसिव ट्रेट हुआ वह ट्रेट जो की कम्प्लिटली मैनिफेस्ट या दिख नहीं पाता है यहां पको डिफेंट ट्रेट्स की लिस्ट मिली है बी जो की बॉडी के कलर से रिलेटेड है एल जो की लेग मौजूद होगा या एंटेना मौजूद होगा उसको रिप्रेजेंट करेगा और आर जो है वह आइस के कलर को रिप्रेजेंट करता है अगर अपरकेस रहा तो विंग जो है इसका वह करली होगा और अगर लोगर केस रहा तो नॉर्मल विंग होगा अगर अपरकेस अगर इसका ब्राउन बॉडी को रिप्रेजेंट करेगा परकेस या अपरकेस ल तो है पर फेसर यूठ पर लेग्टोम अब आप जान लेज़एगा कि कभी भी ऐने हैं अ की भी e-lts काी &ill pras अगर एक dominant और एक recessive रहा तब भी आपको dominant वाला trait ही दिखेगा ठीक है ना लेकिन genotype जो होगा वो अपर के c और small c हो जाएगा अगर दोनों के दोनों recessive रह गए एलल्स तो ऐसे में जो है क्या होगा recessive वाला trait जो होगा वो दिखेगा आपको तो हमने चली यहाँ पर कुछ changes कर दिये थे अब गैमेट को divide करते हैं अब क्या करते हैं तो इस parent से एक gamet लेकर आते हैं और इस parent से भी हमें एक gamet लेकर आते हैं अब phenotype देखते हैं अब यहाँ पर देखें पूरा का पूरा जो है हमको dominant वाला ही दिख रहा है इधर तो उस वज़ा से traits में जो है क्या रहेगा dominant जो trait है वही आपको दिखेगा curly wings दिखेंगे brown body होगी right head पर जो है legs मौजूद है और eyes जो है वह red है right अब चलिए फिट से हम क्या करते हैं इस बार eyes को जो है हमने यहाँ पर change कर दिया है right अब हम gamut को divide करते हैं अब क्या करते हैं तो हम जो है एक यह वाला लेते हैं और एक यह वाला gamut हम उठाते हैं sorry right gamut को divide कर दिया हमने यह parent 1 का gamut हुआ यह जो है parent 2 का gamut हुआ let's bring it here एक में देखिए dominant r है एक में जो है small r है right so phenotype तो सारा का सारा trade जो है वो decisive आया है लेकिन eye जो है अभी भी red है क्यों क्योंकि एक dominant जो है यहाँ पर genotype मौजूद है या एक जो है sorry dominant जो है LL मौजूद है और उसी वज़र से जो genotype बना वो uppercase r lowercase r बना और ऐसे में जो की एक dominant मौजूद है LL तो इसी का trait जो है वो visible हुआ और इसी लिए इसका eye जो है वो भी red दिख रहा है चलिए फिर से वापस चले इस बार जो है legs on head जो है उसको जो है हम change कर देते हैं तो यह वाला LL हम ले गए तर और यहां से जो है हम कौन सा ले लेते हैं चाहिए इसमें हमने कोई change नहीं किया था इसमार हमने जो है क्या किया यह यह पूरा का पूरा चेंज किया हमने इधर और इधर भी हमने जो है change किया है अब डिवाइड करते हैं इसको gamit में लेक में have this one and then I am having this one अब फिनो टैप देखिए अब यहां पर कहा है कि आपको जो है दो ट्रेट जो है वो dominant वाला दिख रहा है curly wings है अभी भी और brown body है लेकिन अब जो है यहां पर देखिए head legs नहीं मौजूद है head पर antenna type का structure जो है वो मौजूद है और इसका लावा eye जो है वो red नहीं है यह अब orange color का हो गया है right let's reset अब यह वाला हम जो है sorry इधर का तो हमने कर दिया था switch कि इधर का भी कर देते हैं अब यहां से जो है हम एक इधर वाले को भी कर देते हैं इधर वाले को भी कर देते हैं right डिवाई इंटू गैमेट्स अब देखिए यहां पर क्या है कि विंग्स वाला जो गैलल है वो दोनों का रिसेसी भी है तो है लेक्स ऑन हैड़ वाला जो है दोनों का डौनों का रिसेसी भी है लेकिन आइज का कलर वाला जो है एक का डोमिनेंट्स है एक का रिसेसीशर धjän ज़त् legit देखिए देखिए वींग्स नॉर्मल विंग हो गया currently नहीं है कलर जो है वो ब्राउन है कोई बात नहीं लेक्स जो है वो हैट पर नहीं है एंटेना है यहाँ पर राइट और आई जो है वो रेड आ गया है क्यों क्योंकि एक जो है डॉमिनेंट एलल यहाँ पर मौजूद अभी भी है राइट अब हम दूसरा चीज करते हैं कि हम सारे के सारे जो है रिसेसिव ट्रेट को इस के से लेते हैं आब फिनोटैप देखिए यह को इफिनोटियप है जो कि आपको इथर दिख रहा रहा है नॉर्मल विंग्स, ब्लैक बोडी, एंटेना मौजूद है यहां पर और आइट जो है ओरेंज है तो इस एक्सपेरिमेंट के जरी हमने देखा है किस तरह से मायोसिस में क्रॉस ओवर होता है क्रॉस ओवर होने की वज़ा से जो होता है कि जो एक्ट्वल क्रोमोजोम से होना जो होता है वो चेंज हो चुका होता है और उस वाई से जनीटिक वैरिएशन आ जाती है इसमें हमने ये भी देखा कि हरा एक jyn का चुकित हैजने कि हम एलेल्स कहते हैं तो फादर की साइयड से एक सेट एलेल आता है और अर दोनों एलेल मिलके तै करेंगे जो चाइल्ड है उसका फिणोटाइब क्या होग यानि वह दिखने में कैसा लगता है इसमें एक और फेक्टर क्या कंसिडर करना है कि अगर एक dominant और एक recessive LL अगर आता है तो फिनो टाइप जो होगा वो dominant LL जैसा होगा अगर दोनों के दोनों recessive आ जाते हैं तब फिनो टाइप जो है वो recessive जैसा होगा आप लोग यह topic बढ़िहां से समझ गए होंगे इट विल बेरी हेल्पफुल इन यो लाइक class 10 topic हरेडिटी और साथ साथ जो है आपको रिप्रोडक्शन और जैरिटिक वैरिएशन की concept में भी यह थोड़ा सा help कर देगा ज्यादा बढ़िहां तरीके से अब यहाँ पर हम एक challenge लेके देखते हैं आपको target of spring दिया गया है यहाँ पर कि आपको एक fruit fly बनाना है जिसका कि normal wings हो याने कि दोनों lowercase c black body हो normal antenna हो और red eyes हो यह तो अभी अभी हमने बनाया ही था है कि नहीं लेकिन फिर से इसको हम try करके देख लेते हैं तो हमको देखे सिर्फ red eyes में हो क्या चाहिए एक dominant चाहिए और एक recessive चाहिए तो चलिए एक आर को हम change कर लेते हैं अब जो हम gamut को divide कर दिया हमने इधर से हम यह वाला gamut उठाते हैं जिसमें कि तीनों एलल जो है वो recessive है बस एक dominant है और इससे हम एक sister chromatid उठाते हैं इसमें कि चारों के चारों एलल जो है वो recessive है अब चलिए दूसरा target of spring लेते हैं इसका curly wings होगा brown body होगी normal antenna होगा और orange eyes होगा तो हमें क्या करना है कि ऊपर के जो दो एलल्स हैं इनमें cross over करना है हमको चलिए यह नहीं ऊपर के दूनों एलल्स हमको जो है perfect चाहिए यानिकि दूनों dominant ही चाहिए हमें नीचे वाले में जो है change करना है अब हम जो है gamut को divide कर देते हैं देखिए यह जो gamut है इसके पास जो है दो dominant traits है और दो recessive है हम यह दो recessive ही तो दिखाना था चलिए हम यह उठाके ले आते हैं इधर इधर से हम सारा का सारा recessive भी उठा लेते हैं वैसे करने के लिए हम इधर भी change कर सकते थे अब जो है हम phenotype check करके देखते हैं ओ सॉरी मैंने क्या गलती कर दी एंटेना चाहिए था वो मैंने ले लिया था इसे हम हैं दोलं चैया गलत हो गया है फिनो टाइप को पी मैंने मैक कर दिया था लेकिन जो टाइप में गलती हो गयी इस बार मैं फैल कर गया तो में दूबारा ट्राइ करूँगा इस बार मुझे क्या चाहिए मुझे क pourquoi ilme is dominant. Is dominant ls चाहिए right Wings के लिए और Body के लिए और Antenna और eyes इसके लिए dh recessive right तो इतर हमें change कर दिया नहीं है कङह mana है इतर हमें change कर लिया इधर जो है हमें दो small small चाहिए तो इधर भी क्या करेंगे हम दो को change कर लेंगे अब try करते हैं gamut को divide करने का अब हम इधर से जो है इस particular gamut को उठाते हैं जहाँ पर कि दो dominant है दो recessive है यहाँ से हम इस क्रमेटिट को उठाते हैं जहाँ पर कि दो dominant लेल्स है और दो recessive लेल्स है अब देखिए क्लेक्ट हो गया इस वार हमारे जीनो टाइप भी मैच कर गया राइट क्योंकि हमारे जीनो टाइप क्या होगा देखिए small l small l small r small r नीचे में हो गया यह पेर राइट और ऊपर में क्या है capital C capital C और capital B capital B एक जेट हमारे मैच कर गया है इसमें हमको देखिए तो curly wings चाहिए लेकिन एक capital C एक small c black body में दोनो जो है of course small b ही रहेगा नॉर्मल एंटेना तो small l ही रहेगा और red eye चाहिए वह भी दोनो जो है capital R वाला LL होना चाहिए तो चलिए हम क्या करते हैं कि इसको capital छोड़ते हैं body वाले को जो है हम change करते हैं इधर जो है antenna वाले को हम change कर लेते हैं अब इधर से हमको क्या चाहिए तो इधर से हमको एक C जो है वो चाहिए small वाला right चलिए उसके लिए भी हम change कर लेते हैं कि body वाला हमारा small हो गया C भी हमारा small ही रहना है normal antenna चाहिए तो यहने कि हम L को भी small करेंगे eyes लेकिन हमें capital R, capital R वाला चाहिए genotype और phenotype जो है red eyes होना है यह हमारा हो गया arrangement अब जो हम gametes को divide करते हैं so capital C small c यह हम उठाते हैं और यह हम उठाते हैं अब यहां पर पिचो आपके सामने LLs का arrangement दिखा हुआ है और मुझे क्या चाहिए genotype और phenotype और यहां पर आप देख रहे हैं अब आप क्या गेस करके बता सकते हैं कि इस बार मैं पास करूंगा या फेल करूंगा अब देखें आपने जो भी गेस किया हो मैं ट्रैकर कर दा हूँ मैं फिर से पास कर गया I am getting better at this Now let me try 4th offspring अब यहां पर नॉर्मल विंग्स चाहिए a small c a small c brown body चाहिए यानि कि जिनो टैप क्या रहेगा capital B a small b legs on head यानि कि और उसमें भी genotype क्या चाहिए capital L small l और orange eyes दोनों का दोनो जो है small r तो पहले मुझे cross over करवाने दीजिए अपने हिसाब से तो सबस्पले तो c को चाहिए change right इधर भी हमको एक c को change कर देना है चल गया brown body में इसका b जो है वो को capital रखना है इसका b जो है वो क्या चाहिए small चाहिए तो b को भी change कर देते हैं c और b तो हो गया legs on head चाहिए लेकिन इधर का ll हमारा क्या रहेगा small वाला रहेगा L जो है यह भी small होना है और r भी मुझे देखे यहां पर small वाला ही चाहिए तो यह मैंने चलिए एक तयार कर लिया पूरा का पूरा वैसे ज़र्णत नहीं थी इधर मेरे पास already available था तो बरावर ही है अब इधर क्या चाहिए तो हमारा b capital होना है l capital होना है लेकिन r जो है वो small होना है gamut को divide करते हैं इस sister prometed को इधर से लेके आये हैं इधर से किसको लेका आये हैं किसी को उठा के लेका है जिसका कि सारा का सारा recessive हो यही उठा लिया हमने अब चलिए ls आपके सामने मौजूद है और आपको यह check करके बताना है कि क्या मैं सही genotype और phenotype अचीव कर पाऊंगा let's see great target of spring 5 normal wings चाहिए small c black body legs on head L genotype होना चाहिए red eye जिसमें की लेकिन genotype क्या होगा तो change करते हैं हम कैसे c को समॉल कर देते हैं b को भी समॉल कर देते हैं L कैपिटल रहना है R कैपिटल इधर वाले में c पैपिटल रहेगा b भी समॉल रहेगा legs on head रहना है L कैपिटल आपिटल रहना है तो इसलिए L को चोड़ देते हैं and in red eyes में एक एक हमको स्मॉल आर वाला चाहिए तो इसके ल्ल र को हम स्मॉल करते हैं अब सो गंध से डिवाइट कर देते हैं चली अब इसको लेकर इधर आते हैं हम इधर से यही गंध सुलाना है इस इह क्यों न ही रहा है आगे यह इधर अब चलिए आपको पता है exactly मुझे क्या जीनो टाइप अचीव करना है आपको पता है कि मुझे क्या फिनो टाइप अचीव करना है right so what do you think will we be able to achieve the correct जीनो टाइप and फिनो टाइप let's see I got it so well चलिए मुझे लगता है किस बार पपु पास हो गया right और आप लोग भी जो है यह समझ गए किस तरह से जो है बेसिकली जो है एलेल्स का ट्रांसफर होता है right cross over process में right जिसकी वाज़से genetic variation आती है अब पैरेंट से जो हमें क्रोमोजोम मिलते हैं उनमें कौन से एलेल्स मौजूद होते हैं वह एलेल्स टै करते हैं कि हमारा phenotype क्या होगा यानि कि हमारी appearance क्या होगी और वही एलेल्स टै करते हैं कि हमारा genotype क्या होगा right जिसकी यहां पर दिया हुआ है right so this will be very helpful for you when you are studying heredity topic in your grade 10 bio okay so let's end the session here bye-bye